कहाँ गया शिक्षकों के ट्रांसफ़र पोस्टिंग सॉफ्टवेयर? क्यों खोल दिया गया छुट्टियों के दिन में भी बिहार का सरकारी विद्यालय? क्यों बिहार के शिक्षक और छात्र दोनों ही परेशान है? और क्यों इंटरमीडिएट के सेंटअप छात्रों के लिए अचानक ही परीक्षा का आयोजन कर लिया गया? नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। दोस्तों, आज के वीडियो में सवाल ही सवाल है, शिक्षा विभाग से सवाल है। कई बिंदुओं पर शिक्षकों के मन में कई सवालें उत्पन्न हो रही है, जो शिक्षा विभाग से अपने इस वीडियो के माध्यम से हम पूछना चाहते हैं। इससे पहले कि इन तमाम सवालों पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल susatyavachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया अभी सब्सक्राइब कीजिए और सच के इस सफ़र में हमारा समर्थन कीजिए। दोस्तों, सवालों की शुरुआत हम करते हैं शिक्षकों के ट्रांसफ़र एवं पोस्टिंग से संबंधित सॉफ्टवेयर के साथ, क्योंकि माननीय शिक्षा मंत्री की ओर से भी मीडिया के सामने यह बयान दिया गया था कि अक्टूबर महीने के अंत तक निश्चित रूप से शिक्षकों के ट्रांसफ़र एवं पोस्टिंग से संबंधित सॉफ्टवेयर जारी कर दिया जाएगा। हालांकि उनकी ओर से ये भी बातें कही गई थी कि सॉफ्टवेयर में कुछ खराबी चल रही है, सॉफ्टवेयर लोड नहीं ले पा रहा है, लेकिन शिक्षा विभाग की ओर से उस पर त्वरित कार्रवाई की जा रही है। बहुत ही जल्द उसमें उत्पन्न हुए खराबी को ठीक कर लिया जाएगा और शिक्षकों के लिए इसे जारी कर दिया जाएगा। सवाल उठता है सवाल उठता है कि 30 अक्टूबर समाप्त हो गए, 31 अक्टूबर समाप्त हो गए, 1 नवंबर समाप्त हो गए, आखिर शिक्षकों के स्थानांतरण एवं पदस्थापन संबंधी सॉफ्टवेयर का क्या हुआ? कहाँ फंस गया वो सॉफ्टवेयर? क्यों नहीं जारी किया गया वो सॉफ्टवेयर? शिक्षा मंत्री क्यों नहीं दे रहे इन सवालों के जवाब? एसीएस डॉक्टर एस सिद्धार्थ क्यों नहीं जारी कर रहे उस सॉफ्टवेयर को? दोस्तों, इसके क्रम में हम बता दें कि शिक्षा विभाग की मंशा बिल्कुल ही साफ नहीं दिखती है। शिक्षा विभाग हमेशा ही शिक्षकों को मूर्ख बनाना चाहती है, शिक्षकों को अंधेरे में धकेलना चाहती है, लेकिन शिक्षा विभाग को शायद यह पता नहीं कि शिक्षकों को जिस दिन अंधेरा में धकेल दिया गया, मानो जैसे बिहार की शिक्षा व्यवस्था ही धरातल में समा गई। यह तो निश्चित है कि सॉफ्टवेयर में विलंब होने से यही स्पष्ट होता है कि शिक्षकों का अभी ना तो स्थानांतरण संभव हो सकेगा, ना ही पदस्थापन संभव हो सकेगा। जब शिक्षा विभाग की यही नियति है तो साफ शब्दों में शिक्षा विभाग क्यों नहीं कह दिया करती कि अभी शिक्षकों का ट्रांसफ़र नहीं होगा, अभी शिक्षकों का पदस्थापन नहीं होगा। बार बार शिक्षकों को आशाएं दी जा रही है, बार बार शिक्षकों को लुभाने का प्रयास किया जा रहा है। शिक्षा विभाग के इन करतूतों से सिर्फ व सिर्फ शिक्षक ही आहत नहीं होते, तमाम मीडिया चैनल पर भी इसका असर पड़ता है, क्योंकि शिक्षा विभाग ऐसा ही कुछ दिशा निर्देश हमेशा ही जारी करती है जिससे मीडिया के द्वारा चलाना मजबूरी होता है। और जब शिक्षा विभाग अपने ही रणनीति पर मुंह फेर लेती है तब तमाम मीडिया झूठा साबित हो जाता है। लेकिन फिर भी जिस तरह से शिक्षक आसान्वित होकर अपनी नौकरी कर रहे हैं, ठीक इसी तरह मीडिया भी आसान्वित होकर अपना खबर चला रहा है। एक ना एक दिन तो शिक्षा विभाग का सारा पोल खुल ही जाएगा। ये तो हुई ट्रांसफ़र और पोस्टिंग से संबंधित सॉफ्टवेयर के बारे में दोस्तों। लेकिन अब सवाल खड़ा होता है कि जिन दिनों में विद्यालय में छुट्टी होनी चाहिए उन दिनों में विद्यालय को खोल दिया गया है और यह मुख्य रूप से सरकारी विद्यालयों को खोला गया है। एक नवंबर 2024 से तमाम सरकारी विद्यालयों को खोल दिया गया। विद्यालय खोलने के बाद प्रधानाध्यापक सहित तमाम सहायक अध्यापक भी ससमय अपने विद्यालय में उपस्थित रहे। उन्होंने अपना अटेंडेंस भी बनाया। शिक्षा विभाग के पास ये खबर भी पहुंची, लेकिन छात्रों की संख्या नगण्य रही। हम आपको बता दें दोस्तों कि पूरे बिहार का यह मामला है कि औसतन पूरे बिहार में 10 से 12 प्रतिशत ही छात्रों की उपस्थिति हो पाई है एक नवंबर 2024 को। आखिर क्या हुआ? विद्यालय को खोलकर कौन सी शिक्षा प्रदान कर दी गई छात्रों को? छात्र तो विद्यालय आ ही नहीं रहे हैं, तो आखिर शिक्षा विभाग विद्यालयों को खोल क्यों रही है? यह सोचकर हर कोई हैरान है कि शिक्षा विभाग आखिर यह रणनीति क्यों बना रही है। दोस्तों, यह सिर्फ एक नवंबर की बातें ही नहीं है, बीते 30 अक्टूबर 2024 की भी बात है, जिस दिन बिहार के विद्यालयों में छुट्टी होनी चाहिए थी, विद्यालयों को खोल दिया गया था, क्योंकि दीपावली से एक दिन पहले का वो समय था। उस दिन सारे छात्र एवं शिक्षक अपने अपने घरों की सफाई में लगे हुए थे, लेकिन शिक्षा विभाग ने सरकारी विद्यालयों को खोल दिया। आखिर क्या हुआ? उस दिन तो और भी स्थिति खराब रही दोस्तों। छात्रों की उपस्थिति विद्यालय में नगण्य ही नगण्य साबित हुई और छुट्टी के दिनों में विद्यालय खोले जाने का यह मामला यहीं पर समाप्त नहीं होता। एक और दिन है 5 नवंबर 2024, जिस दिन छठ पर्व की शुरुआत होगी। उस तिथि को भी विद्यालय को बंद कर देना चाहिए था, लेकिन उस तिथि को भी बिहार का तमाम सरकारी विद्यालय को खोल दिया गया है। यह निश्चित है और यह दावे के साथ मैं कहता हूं कि उस तिथि को भी छात्रों की संख्या विद्यालय में बिल्कुल ही नगण्य रहेगी। ढूंढने और बुलाने के बाद भी छात्रों द्वारा विद्यालय में पहुंचा नहीं जा रहा। छात्र विद्यालय का नाम सुनकर ही पर्व का नाम लेना शुरू कर देते हैं और इसका समर्थन उनके अभिभावकों द्वारा भी ज़रूर से ज़रूर किया जाता है। तो आखिर शिक्षा विभाग छुट्टी के दिनों में विद्यालयों को खोलकर क्या दर्शाना चाहती है? शिक्षा विभाग की मंशा क्या है? हम इस वीडियो के अंत में बातें करेंगे। दोस्तों, यहीं पर बातें समाप्त नहीं होती। बिहार के तमाम सरकारी विद्यालयों को 6 नवंबर 2024 से लेकर 9 नवंबर 2024 तक बंद रखा गया है।
उसके बाद 10 नवंबर 2024 को रविवारीय छुट्टी है और 11 नवंबर 2024 जो सोमवार आता है, उस तिथि को एकाएक ही शिक्षा विभाग द्वारा तमाम माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में इंटरमीडिएट के सेंटअप छात्रों का टेस्ट एग्जाम का आयोजन कर दिया गया है। उन छात्रों की यह अंतिम परीक्षा होगी और इस परीक्षा में सम्मिलित होने वाले छात्रों का ही फाइनल परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और वही छात्र अपने मुख्य परीक्षा में भी सम्मिलित हो सकेंगे। तो इतनी बड़ी परीक्षा का आयोजन एकाएक ही आखिर क्यों कर दिया गया? शिक्षा विभाग आखिर इन बातों पर क्यों नहीं सोची कि विद्यालयों को भी अपनी तैयारियों का समय चाहिए। विद्यालय स्तर पर भी कई बिंदुओं पर तैयारी की जाती है, जिसमें छात्रों को क्रम के अनुसार बिठाया जाता है। एक बेंच और डेस्क पर सिर्फ व सिर्फ दो छात्रों को ही बिठाया जाता है। तमाम छात्रों का रोल नंबर उनके डेस्क पर लिखा जाता है। जिस तरह से बोर्ड की परीक्षा होती है, ठीक उसी प्रकार इस परीक्षा का भी आयोजन विद्यालय स्तर पर होता है। तो आखिर शिक्षा विभाग इन बातों पर क्यों नहीं विचार की और उसके बाद एकाएक ही परीक्षा का आयोजन कर दिया गया है। कुछ छात्र तो वैसे भी हो सकते हैं जो छठ पर बाद अपने रिलेटिव के पास गए हुए होंगे। आनन फानन में उन्हें अपने रिलेटिव का घर छोड़कर विद्यालय आना होगा, उस परीक्षा में सम्मिलित होना होगा। और सबसे बड़ी बात कि पर्व के अवसर पर छात्रों की पढ़ाई भी बाधित रहेगी। आखिर छात्र पढ़ेंगे नहीं तो परीक्षा में सम्मिलित कैसे होंगे? इन तमाम बिंदुओं पर शिक्षा विभाग को निश्चित रूप से ही ध्यान देना चाहिए था, लेकिन शिक्षा विभाग अपने सभी बिंदुओं पर असफल साबित होती है। उनके द्वारा बनाई गई रणनीति कहीं भी सफल नहीं हो पाती है। आखिर इसका कारण क्या है? दोस्तों, हम बता दें कि इसका मुख्य कारण ये है कि शिक्षा विभाग का रणनीतिकार ही बिल्कुल असफल है, क्योंकि शिक्षा विभाग की रणनीति तैयार करने के लिए वैसे व्यक्ति को नियुक्त किया गया होगा जिन व्यक्तियों को ज़्यादा गहराइयों तक सोच नहीं होगी। वो व्यक्ति ज़्यादा दूर तक नहीं सोच रहे होंगे, सिर्फ व सिर्फ सामने आए बिंदुओं पर विचार कर रणनीति तैयार कर दी जाती है, चाहे इसका अच्छा परिणाम क्यों न हो या फिर इसका दुष्परिणाम ही सामने उभर कर क्यों न आए। शिक्षा विभाग सिर्फ व सिर्फ रणनीति बनाती है, इसका परिणाम चाहे कुछ भी हो। और दोस्तों, शिक्षा विभाग की मंशा आखिर छुट्टियों के दिन में भी विद्यालय खोले जाने का क्या है? शिक्षा विभाग सिर्फ व सिर्फ सुर्खियां बटोरना चाहती है। शिक्षा विभाग यह चाहती है कि अगर छुट्टियों के दिनों में भी विद्यालय को खोल दिया जाता है तो तमाम अभिभावकों की ओर से बिहार सरकार की सराहना की जाएगी, शिक्षा विभाग का जयकारा लगाया जाएगा। लेकिन शिक्षा विभाग की रणनीति यहाँ भी असफल साबित होती है, क्योंकि शिक्षा विभाग द्वारा अभिभावकों की ओर से सुर्खियाँ बटोरने की तैयारी की जाती है और वही अभिभावक अपने बच्चे को विद्यालय में नहीं भेजते हैं। उनका कहना होता है कि पर्व का दिन है, पर्व का अवसर है, तमाम बच्चे पर्व की तैयारी करेंगे, साफ सफाई करेंगे। इस कारण अभिभावक अपने छात्रों को विद्यालय स्तर पर नहीं भेजते और शिक्षा विभाग को लगता है कि अभिभावक से हम सुर्खियां बटोर रहे हैं। यहाँ भी शिक्षा विभाग अपनी सुर्खियां बटोरने में भी नाकामयाब साबित हो रही है, ये शिक्षा विभाग को पता तक नहीं है। लेकिन दोस्तों, हम कहना चाहेंगे कि कोई भी वायरल कुछ ही दिनों के लिए होता है। सुर्खियां अगर शिक्षा विभाग को बटोरना है तो वह कुछ दिनों के लिए ही बटोर सकती है और जिस दिन बिहार की आम जनता को इनकी रणनीति समझ आनी शुरू हो जाएगी, इनकी रणनीति की खामियां सामने उभर कर आ जाएगी, शिक्षा विभाग सुर्खियां बटोरना छोड़ देगी और फिर उसी रास्ते पर लौटेगी जिस रास्ते पर पहले बिहार की शिक्षा विभाग चला करती थी। बिहार के तमाम छात्र विद्यालय में आकर शिक्षा ग्रहण किया करते थे, तमाम शिक्षक विद्यालय में आकर अध्ययन अध्यापन का कार्य किया करते थे। दोस्तों, शिक्षा विभाग की नियति से शिक्षक और छात्र दोनों ही परेशान है, दोनों को चैन नहीं है। शिक्षा विभाग ने आखिर हर किसी को बेचैन करके छोड़ दिया है। देखना है कि इस बेचैनी का क्या दुष्परिणाम सामने आता है, लेकिन जो भी दुष्परिणाम आएगा बड़ा ही भयावह होगा। फिलहाल आज की खबर बस इतना ही। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करते हुए तमाम दोस्तों के पास शेयर कीजिए और अब दीजिए अपने ही दोस्त इसके चौधरी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।